पेलेक्शन का दावर बड़ा दहमा दहमी में निकल गया और जैसे के दिगर पार्टियां अवेशी बिरादराउं से परिशान हैं वहीं देखा जाए तो यूपी की सिर्फ एक चीट पर लड़ी अवेशी साब के पार्टि चंता ने खूब दिया होट और यूपी में असर ये हुआ कि सपा से मुस्लिम होट बैंक सीदे ए आई एम आई एम की तरफ भूम गया सपा बस्पा कांग्रेश को बड़ी हार का सामना करना पड़ा अगर यहां से याई यूपी से इसी तरह से ए आई एम आई एम ने मेहनत किया तो ये कहना गलत ना होगा कि आने वाले जिनों में इस पार्टि से जीट की दहलीज बहुत दूर नहीं होगी उत्तर परदेश की परताब कर विदानसवा सीट पर पड़नाम गोसित होने के बाद जहां भच्चपा समार्टिक अपना दल के परतियाशी राजकुमार पाल ने 29,699 से सपा परतियाशी बिर्जेश वर्मा को परादित कर दिया है राजकुमार पाल को 52,996 मत मिले तो सपा के विद्जेश वर्मा को 23,997 मत ही मिल सके आल इंडिया मजलिसे तिहादल मुस्लिमीन के परतियाशी मौलाना इस्तरार रहमत को शांदार कावियावी मिली इस्तरार रहमत ने 20,264 ओट लेकर कीसरे अस्तान पर रहे वहीं 24 अस्तान पर कांग्रेश के नीरच की पार्टी में 29,677 ओट मिले तो बस्पा परतियाशी रौनजीत पटेल को 18,960 मतों से ही संतोस करना परा स्पा ने बड़े रणनीत के तहट कारोबारी प्रिजेस वर्मा को तिकट देकर चुनाओ को बेहत करीबी बनाने की कोशिक किया था पर्पा ने भी बाहरी उम्मीदवार को उतारा तो एक बार स्पा के सेमे में काकी हल्चल हुई लगा की आखरी वक्त में सपा के पर्तियासी को मजबूत मिल गया है दस्कों से परताबगर में बड़ा कारोबार जमाय हुए इस परिवार को राजनीतिक मैदान में उतरना तेक साबित हो सकता था लेकिन अवेजी साब की पर्तियासी ने हवा का रुख ही बदल गिया और अपना दल के उमीदवार को जीद मिल गई AI M.I.M. पर्तियासी को पहले तो लोग बहुत गंभीता से नहीं ले रहे थे लेकिन जैसे जैसे इस उमीदवार ने सुनावी मैदान में लोगों से मुलकाद करना शुरू किया तो कापी बहतर तरीके से इनके पच्छे में ओस एक जुड होना शुरू हो गए असर आइस्टा आइस्टा देखने में ये हुआ सपा से मुस्लिम वोड बैंक सीदे AI M.I.M. की तरफ भूम गया सपा पस्पा कांग्रेस को बड़ी हार का सामना करना पड़ा अगर यहां इसी तरह से AI M.I.M. ने महनत की तो कहना गलत ना होगा की आने वाले दिनों में इस पार्टी से जीच की दहलिज बहुत दूर नहीं होगी और लोग महनत करें और काम करें गरीबों से मिलें गरीबों का काम करें आज नहीं तो कल यम आई यम दूसरे नहीं तो तीसरे अक्तान पर पूरे इंडिया में पार्टी बन कर उभरेगे